Welcome दोस्तों, कैसे हैं आप सब। आज मैं आपके साथ एक गेम खेलूंगा। देखिए, मैं आपको क्वेश्चन पूछूंगा और आपको उसका आंसर बताना है। आंसर आप कमेंट करके या फिर मन में बता सकते हैं, ठीक है। जैसे मैं आपको क्वेश्चन पूछूंगा, आप वीडियो को पॉज कीजिएगा, उसके बाद आंसर आप बताइएगा, ठीक है। तो आइए क्वेश्चन नंबर 1 आपसे पूछ रहा हूं, बताइएगा, निर्वात में प्रकाश की चाल कितनी होती है? आप वीडियो पॉज कीजिए और इसका आंसर दीजिए मन में या फिर कमेंट करके। देखिए, मैं आपको अब आंसर बता रहा हूं। निर्वात में प्रकाश की चाल 3 गुना 10 पर पावर 8 मीटर प्रति सेकंड होता है, ठीक है। जिनको ये क्वेश्चन पता नहीं है वे तुरंत याद कर लीजिए। आइए क्वेश्चन नंबर 2 को देखते हैं। दोस्तों, आप हमको ये बताइए, वे पदार्थ जो स्वयं प्रकाश उत्सर्जित करते हैं उस पदार्थ को क्या कहते हैं? देखिए, इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा? दोस्तों याद रखिए, वे पदार्थ जो स्वयं प्रकाश उत्सर्जित करते हैं उसे आत्मदीप्त पदार्थ कहते हैं, ठीक है। पढ़ लीजिए अच्छे से, आत्मदीप्त पदार्थ, ठीक है। अब आइए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। हजामती दर्पण के रूप में हम किस दर्पण का उपयोग करते हैं? इसी क्वेश्चन को मैं कुछ अलग ढंग से आपसे पूछता हूं। दाढ़ी बनाने के लिए हम किस दर्पण का उपयोग करते हैं, या फिर बोलिए हजामती दर्पण के रूप में किस दर्पण का उपयोग करते हैं? इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा? देखिए, हजामती दर्पण या फिर दाढ़ी बनाने के लिए हम अवतल दर्पण का उपयोग करते हैं, इसको याद रखिएगा, ठीक है। आइए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या हमारा प्रकाश तरंग उदाहरण है। आपको मैं यहां पर दो नहीं तीन ऑप्शन देता हूं, परावैगनी तरंग का, ध्वनि तरंग का या फिर विद्युत चुंबकीय तरंग का। देखिए, इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा प्रकाश तरंग जो है ना, यह एक विद्युत चुंबकीय तरंग है, याद रखिएगा। इसीलिए याद रखिए, प्रकाश तरंग विद्युत चुंबकीय तरंग का उदाहरण है, ठीक है। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, समतल दर्पण द्वारा बनाया गया प्रतिबिंब कैसा होता है? आपको बताना है, वास्तविक होता है या फिर काल्पनिक होता है। देखिए, समतल दर्पण द्वारा जो प्रतिबिंब बनाया जाता है वह प्रतिबिंब काल्पनिक होता है, ठीक है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, वाहनों के साइड मिरर के रूप में किस दर्पण का उपयोग किया जाता है? ठीक है, तो आपको इसका आंसर बताना है। देखिए, वाहनों के साइड मिरर के रूप में उत्तल दर्पण का उपयोग किया जाता है। ठीक है, देखिए साइड मिरर के रूप में उत्तल दर्पण का उपयोग इसलिए किया जाता है क्योंकि उत्तल दर्पण जो है ना, ये वस्तु का छोटा प्रतिबिंब बनाता है, जिससे क्या होता है कि छोटे से मिरर में जो है बहुत बड़े क्षेत्र का प्रतिबिंब बन जाता है। ठीक है, बस यही कारण है कि गाड़ियों के या फिर वाहनों के साइड मिरर के रूप में उत्तल दर्पण का उपयोग किया जाता है। आइए नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं। आप हमको ये बताइए, सोलर कुकर में किस दर्पण का उपयोग किया जाता है? देखिए, जो सोलर कुकर होता है उसमें ना अवतल दर्पण का उपयोग किया जाता है। इसको आप याद रखिए, अवतल दर्पण का। ठीक है, इस वीडियो में यही तक। वीडियो पसंद आए तो आप लाइक कर दीजिए। Thank you.